Hello and welcome, आप देख रहे हैं बॉलीवुड गपशप। आपके साथ मैं हूं आपकी होस्ट और आपकी दोस्त काजोल। बॉलीवुड इंडस्ट्री की मशहूर एक्ट्रेस आलिया भट्ट अपनी एक्टिंग के साथ साथ बेबाकी खूबसूरती के लिए भी जानी जाती हैं। आलिया भट्ट का नाम बी टाउन के उन चुनिंदा एक्ट्रेस में शुमार है जो अपनी खूबसूरती के दम पर फैंस का दिल चुराने का काम करती हैं। लेकिन कई बार ऐसा भी देखा गया है कि आलिया ने अपनी नो मेकअप लुक फोटो के जरिए भी सुर्खियां बटोरी हैं। इस बीच सोशल मीडिया पर आलिया की बिना मेकअप वाली लेटेस्ट तस्वीर सामने आई है। एक्ट्रेस आलिया भट्ट ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम हैंडल पर शनिवार को लेटेस्ट स्टोरी को शेयर किया। आलिया भट्ट की इस इंस्टा स्टोरी फोटो में आप देख सकते हैं कि सूरज की रोशनी में आलिया अपने खूबसूरत चेहरे के निखार से हर किसी का ध्यान खींच रही हैं। खास बात यह है कि आलिया भट्ट की ये फोटो बिना मेकअप की है, जो इस बात का सबूत है कि आलिया भट्ट नेचुरली ब्यूटी हैं। सोशल मीडिया पर फैंस आलिया भट्ट की इस तस्वीर को काफी पसंद कर रहे हैं। बता दें कि आलिया अपनी बिना मेकअप की तस्वीरों को शेयर करने से झिझकती नहीं है। ये पहला मौका नहीं है जब आलिया भट्ट की नो मेकअप लुक की ऐसी तस्वीरें लाइमलाइट का हिस्सा बनी। इससे पहले भी अपनी नेचुरल ब्यूटी से आलिया फैंस के दिलों को जीत चुकी हैं, या फिर ये कह लीजिए कि बेटी राहा के जन्म के बाद एक्ट्रेस के फेस का ग्लो और ज्यादा बढ़ गया है। बॉलीवुड के मेगा सुपरस्टार shahrukh khan आए दिन चर्चा का विषय बने रहते हैं। इन दिनों फिल्म पठान को लेकर shahrukh khan का नाम लाइमलाइट का हिस्सा बना हुआ है और जाहिर सी बात है 4 साल बाद कमबैक भी कर रहे हैं। हाल ही में शाहरुख क्रिकेट के मैदान पर अपना जलवा बिखेरने के लिए इंटरनेशनल लीग T20 के उद्घाटन समारोह में दुबई पहुंचे। इस दौरान शाहरुख के साथ पठान फिल्म के डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद, उनकी वाइफ ममता आनंद और किंग खान के मैनेजर पूजा ददलानी भी दिखी। ऐसे में shahrukh khan का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें शाहरुख ममता आनंद की मदद करते दिख रहे हैं। ILT league 20 के लिए दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम पहुंचने के दौरान shahrukh khan का एक वीडियो सोशल मीडिया पर छा गया। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि शाहरुख अपनी कार से उतरते ही पठान फिल्म के डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद की वाइफ ममता आनंद की तरफ आगे बढ़ते हैं, जहां किंग खान ममता से उनका हैंडबैग संभालने के लिए मदद करते हुए नजर आते हैं। बॉलीवुड के मेगा सुपरस्टार होने के बावजूद शाहरुख का यह व्यवहार सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है। हर कोई शाहरुख के इस वीडियो को देखकर उन्हें जेंटलमैन बता रहा है। साथ ही आप भी पठान एक्टर के इस वीडियो को देखने के बाद उन्हें रियल किंग खान ही बुलाएंगे। सोशल मीडिया पर shahrukh khan के इस वीडियो को काफी पसंद किया जा रहा है। आपको बता दें कि ILT 20 tournament की ओपनिंग सेरेमनी में shahrukh khan की मौजूदगी ने चार चांद लगा दिए। दुबई के इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में किंग खान ने अपने ही अंदाज में लोगों का दिल जीत लिया। इस मौके पर shahrukh khan की काफी तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहे हैं। इतना ही नहीं, इस T20 tournament में shahrukh khan की cricket team Abu Dhabi Knight Riders भी मौजूद है। तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के वर्सेटाइल एक्टर विजय देवरकोंडा अपने एक्टिंग करियर में पहली बार एक पुलिस वाले का रोल प्ले करते नजर आएंगे। अब तक आपने उन्हें अर्जुन रेड्डी में ही देखा होगा।
लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक टैलेंटेड स्टार ने फेमस फिल्म मेकर गौतम तिन्नूरी के साथ कोलेबोरेट किया है। Gautam Tinnanuri national award winning film Jersey के लिए जाने जाते हैं। वहीं गौतम और विजय देवरकोंडा के अगले प्रोजेक्ट का टाइटल अभी तय नहीं हुआ है। फिलहाल के लिए इसे VD12 नाम दिया है और इसका ऑफिशियल लॉन्च 13 जनवरी शुक्रवार को विजय ने अपने ऑफिशियल ट्विटर पर किया। विजय देवरकोंडा ट्विटर पर शेयर की गई पोस्ट में कहते हैं कि पुलिस की ड्रेस में हूं, लेकिन उनका चेहरा नजर नहीं आता। वहीं पोस्ट में पानी के बीच एक जहाज भी जलता हुआ दिख रहा है। इस पोस्टर में से ये जरूर नजर आता है कि फिल्म कॉप ड्रामा होगी। वहीं इस पोस्टर को शेयर करते हुए विजय ने कैप्शन में लिखा, the script, the team, my next. जब मैंने इस बारे में सुना तो मेरी कुछ धड़कन ही रुक गई। विजय ने हैशटैग VD12 भी मेंशन किया है। वहीं पोस्टर देखकर फैंस की विजय की अगले फिल्म के लिए एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो ऐसी ही चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए आप बने रहिए बॉलीवुड गपशप के साथ।